मैं आप सबके साथ में घर पर ही मार्केट जैसा aloe vera gel कैसे बनाते हैं वो सिखाऊँगी। साथ ही आपको एलोवेरा आइस क्यूब्स बनाना भी दिखाऊँगी जो आप बहुत ही ईजिली स्टोर एंड यूज़ कर पाएँगे। वैसे हम सभी जानते हैं कि aloe vera gel हमारे हेयर्स एंड स्किन के लिए कितना अच्छा है और हम सभी मार्केट में अवेलेबल कई सारे ब्रांड्स के aloe vera gel भी यूज़ करते आए हैं। लेकिन शायद आपको पता नहीं कि हम घर पर ही बिना किसी मेहनत के मार्केट जैसा aloe vera gel कितनी आसानी से बना के इसे दो हफ्तों तक स्टोर करके भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसे बनाते समय आपको कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना होगा, नहीं तो ये जेल पाँच दिन के अंदर ही ख़राब होने लगेगा। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर दें, जिससे मेरा एक भी वीडियो आप मिस ना करें। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें एलोवेरा की कुछ लीव्स को तोड़ लेना है। मैं यहाँ पर चार से पाँच लीव्स को तोड़ लूँगी। वैसे इस जेल को बनाते वक्त हमें क्लीनलीनेस या फिर हाइजीन का बहुत ही ध्यान रखना होता है, नहीं तो जल्दी ही इसमें बैक्टीरिया ग्रो होने लगते हैं और जेल भी ख़राब हो जाता है। अगर आपके aloe vera leaf में कहीं भी आपको येलोइश लिक्विड नज़र आए तो उसे निकाल लें और यूज़ ना करें, क्योंकि ये पॉइजनस होता है और हमारे स्किन को डैमेज कर सकता है। इसके बाद इसे आप अच्छे से गुनगुने पानी में वॉश कर लें, जिससे इसमें से बैक्टीरिया या फिर जर्म्स निकल जाएँ। फिर आप एक क्लीन नाइफ या वेजिटेबल पिलर की हेल्प से इसकी साइज़ को कट करके बीच में से कट कर लें। आप पंद्रह दिन के इस्तेमाल के हिसाब से ही इसे बनाएँ, क्योंकि हम इसे बिना किसी आर्टिफिशियल प्रिजर्वेटिव के बना रहे हैं, इसलिए ये पंद्रह दिन तक ही यूज़ में आ सकता है। इसके बाद आप एक बोल में इसके जेल को स्क्रैप करके अलग कर लें। अगर आपके पास मोटी एलोवेरा की लीव्स हैं तो हैवी क्वांटिटी में जेल निकल सकता है, लेकिन मैं यहाँ पर थिन लीव्स का यूज़ कर रही हूँ, जिससे जेल भी काफ़ी पतला निकलेगा। इसके बाद आप इसे ग्राइंडिंग जार में डाल के तीन से पाँच सेकेंड्स के लिए इसे चला लें। ध्यान रहे कि ज़्यादा ना चलाएँ या पानी ऐड ना करें, नहीं तो जेल बहुत ही लिक्विडी हो जाएगा या फिर जल्द ही ख़राब हो जाएगा। फिर इसे एक बोल में निकाल के आप इसमें एक विटामिन ई की कैप्सूल को ऐड करें। ये एक natural प्रिजर्वेटिव का काम करता है और ये पिगमेंटेशन को रिमूव करने के लिए भी बहुत अच्छा है। फिर इसमें ऐड करना है कुछ लेमन ड्रॉप्स। नींबू में एस्कॉर्बिक एसिड होता है जो कि हमारे जेल को प्रिजर्व करने के लिए बहुत ही अच्छा है। आप चाहें तो इसमें लेमन और ऑरेंज का एसेंशियल ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे एक कंटेनर में शिफ्ट करके इसे चार से पाँच घंटों के लिए फ्रीज़र में छोड़ देंगे, जिससे ये सेट हो जाए। करीब पाँच घंटों बाद आप देख सकते हैं कि ये जेल पूरी तरह से सेट हो गया है और यूज़ करने के लिए भी रेडी है। अब हम बनाएँगे एलोवेरा आइस क्यूब्स। ये बहुत ही इजी टू प्रिपेयर है और बहुत ही इजीली इसे यूज़ भी किया जा सकता है। इसके लिए मैंने यहाँ पर एलोवेरा की लीव्स ली है और उनकी कांटों वाली साइज़ को मैंने अलग करके इसकी ऊपरी स्किन को भी अलग कर लिया है। फिर हमें इसके छोटे छोटे आइस क्यूब्स के शेप के पीसेस कर लेने हैं जिससे ये अच्छे से सेट हो सके। फिर आप इसे आइस ट्रे में एक एक करके डाल लें और इसे दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़र में ऐसे ही छोड़ दें।
करीब तीन घंटे बाद ये पूरी तरह से हार्ड हो जाएगी और यूज़ करने के लिए रेडी हो जाएगी। इन आइस क्यूब्स को इस तरह से बनाने पर ये यूज़ करने के लिए भी इजी होती है और इसे स्टोर करने में भी प्रॉब्लम नहीं आती। आप चाहें तो इसे फूड रैप या फिर थिक पॉलीथिन में भी निकाल के स्टोर कर सकते हैं। वैसे आपको इसमें किसी भी तरह के प्रिजर्वेटिव्स ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही पंद्रह दिनों तक आसानी से यूज़ में आ सकती है। सो फ्रेंड्स, ये थे मेरे आज के दो aloe vera gel को स्टोर करने के आसान तरीके। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे शेयर करें। साथ ही आपका कोई रिक्वेस्टेड वीडियो या फिर क्वेश्चन हो तो उसके रिगार्डिंग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं उसका आंसर ज़रूर करूँगी। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑन कर दें, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट्स आपको मिलते रहें और आप एक भी वीडियो मिस ना करें। सो फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। See you in my next video. Till then bye, take care.